A2B2 STUDY की यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, यूपी पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम 2023 के लिए D pharma यानी डिप्लोमा इन फार्मेसी E1 और E2 दोनों ही ग्रुप के स्टूडेंट्स के लिए आज हम फिजिक्स के गति यानी motion चैप्टर के न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहें और अगर चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको हमारी हर एक वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो को नहीं देखा है तो थ्योरी वाली वीडियो देखने के बाद ही इस न्यूमेरिकल वाली वीडियो को देखें, जिससे कि आपको प्रश्न और भी अच्छे से समझ में आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न के साथ। प्रश्न है, प्रारंभ में एक कार समान वेग से चल रही थी, उस पर एक मीटर पर सेकेंड का त्वरण बारह सेकेंड तक लगा। त्वरण जो है वो एक मीटर पर सेकेंड का है और वो त्वरण बारह सेकेंड तक लगा, जिसके फलस्वरूप हुआ क्या, कार ने एक सौ नब्बे मीटर की दूरी तय की। अब यहाँ पे बारह बारह दो बार दे दिया है, तो इस पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। एक मीटर पर सेकेंड का त्वरण है, ठीक है, और एक सौ नब्बे मीटर की दूरी तय की यानी एस बराबर एक सौ नब्बे मीटर। उसके बाद कार का प्रारंभिक वेग आपको पूछा हुआ है और यहाँ पे बारह सेकेंड जो है वो समय भी दे दिया है। जो जो दिया है प्रश्न में सबसे पहले वो लिख लेना है, प्रश्न देखते ही आपको पहले ये काम करना है। अब यहाँ पे आपको u ज्ञात करना है। तो आपको हमने एक फार्मूला बताया था पिछली वीडियो, अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देख लें। फार्मूला था कि s equal to u plus half a, यहाँ पे two T minus one, two T minus one यहाँ पे हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू टी माइनस के वन। अब इसी फार्मूले पे हमको इस सभी मान को जो भी है उसको रख देना है। तो चलिए रखें ना, तो चलिए मान रखते हैं, ठीक है, ध्यान से देखते रहिएगा। अब हमें यस का मान पता है एक सौ नब्बे, तो हम यहाँ पे एक सौ नब्बे रख देते हैं। इक्वल टू में हमें यू का मान पता नहीं है, यू का मान ज्ञात करना है तो यू रख देंगे, प्लस में हाफ ए टी है तो वन बाई टू यहाँ पे रख दीजिए, और इंटू ए का मान कितना है तो एक मीटर पर सेकेंड है, तो यहाँ पे वन रख दीजिए। और फिर कोष्टक में टू टी का वैल्यू कितना है तो यहाँ पे बारह सेकेंड है, तो यहाँ पे दो इंटू बारह माइनस के वन कर देंगे। अब देख सकते हैं हमने यहाँ पे पूरा जो वैल्यू है वो रख दिया है। अब आप इस वैल्यू को सॉल्व तो कर सकते हैं क्योंकि हमने मान तो सभी कुछ रख दिया है, तो इसको सॉल्व करिए। तो दोस्तों इसको आप सॉल्व करेंगे तो देखेंगे u का जो वैल्यू है, u जो है u इक्वल टू आपका आंसर जो है वो आ जाएगा, और वो आएगा वन सेवन एट पॉइंट फाइव, ठीक है। तो जैसा कि आप क्वेश्चन में देख सकते हैं इसका जो ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर भी आ जाएगा। तो आप इसको सॉल्व कर दीजिएगा क्योंकि यहाँ पे स्क्रीन पे थोड़ा स्पेस कम होने के कारण हम इसको सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, पर हम आपको पूरा यहाँ पे मान रख दिए हुए हैं। और इतना तो आप सभी जानते ही होंगे, इतना तो आप सभी को नॉलेज होगा ही कि क्वेश्चंस को मान रखने के बाद फार्मूले में सॉल्व कैसे करा जाता है, इतना तो आपको नॉलेज होगा ही। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी one hundred seventy eight point five. ये आपका यू का मान होगा, यू यानी प्रारंभिक वेग का मान। तो उम्मीद है आपको पहला प्रश्न अच्छे समझ में आ गया होगा। अब हम अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु के वेग को दोगुना कर देने पर उसे रोकने की सापेक्ष दूरी क्या होगी? किसी वस्तु के वेग को अगर आप दोगुना कर देते हैं तो उसे रोकने की जो सापेक्ष दूरी होगी वो क्या होगी? तो वो दोस्तों याद रखिएगा वो चार गुनी हो जाएगी। इस प्रश्न को बिल्कुल याद रखिएगा क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ना, ये 2020 के पेपर में पूछा गया था, इसके साथ साथ 2021 में भी पूछा गया था। हालांकि 2022 में नहीं पूछा गया था, पर क्या पता कि 2023 में ये क्वेश्चन रिपीट हो जाए। तो इस क्वेश्चन को काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे मैं स्टार बना दे रहा हूँ, इस क्वेश्चन को आप ज़रूर से नोट कर लीजिए। दोस्तों अगला काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ध्यान से समझिएगा इसको। 20 मीटर की ऊंचाई से दो गेंदें एक सेकंड के अंतराल पर छोड़ी जाती हैं, दोनों के छोड़े जाने के दो सेकंड बाद उनके बीच दूरी क्या होगी? बहुत से छात्रों को ऐसा टाइप का क्वेश्चन जो आता है ना, उसको देख करके वो तुरंत उसको छोड़ देते हैं, पर ये क्वेश्चन जितना दिख रहा है, दिखने में ऐसा लग रहा है, उतना कठिन है नहीं, बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है ये। तो समझिए इसको कैसे करना है। देखिए ये 20 मीटर छोड़ दीजिए, ऊंचाई तो कितनी भी हो सकती है। वस्तु जो है दो ठो है, दो गेंद है, एक गेंद ये है, एक गेंद ये है, एक सेकंड के अंतराल पर छोड़ी जाती है, यानी इसको अगर छोड़ दिए हम तो इसको एक सेकंड के बाद छोड़ा जाता है। तो क्या होता है कि दोनों छोड़े जाने के दो सेकंड बाद उनके बीच की दूरी क्या होगी? एक गेंद जो है वो दो सेकंड बाद छोड़ी जाती है, दूसरा गेंद जो है एक सेकंड बाद, यानी कि इसका जो होगा तीन सेकंड हो जाएगा, क्योंकि एक सेकंड बाद छोड़ा जा रहा है गेंद ना, समझ रहे हैं ना कि एक गेंद को तो तुरंत छोड़ दिए और एक सेकंड को जब ये एक सेकंड यहाँ पर आ जाता है तब इसे छोड़ा जाता है, तो ये तो हो गया तीन सेकंड। समझ गए इतना? यानी कि अगर हम यहाँ पे मान रखें तो टी वन इक्वल टू मान लीजिए अगर आपका तीन सेकेंड हुआ तो टी टू जो है वो दो ही सेकेंड हुआ। इतना तो आपको क्लियर हो गया होगा ना, इतना तो आपको क्लियर हो ही गया होगा, ठीक है। तो बस हमने आपको एक फार्मूला पिछली वीडियो में बताया था कि S equal to U plus K half G T square. दोस्तों बहुत ध्यान से बताइएगा कि क्या आप, मैंने आपको ये फार्मूला बताया था, सही से बताइएगा, अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको ये फार्मूला याद होगा। ये फार्मूला बताया था कब, जब वस्तु को नीचे से ऊपर फेंका जाए। पर अगर किसी वस्तु को ऊपर से नीचे की ओर छोड़ा जा रहा है तो उस कंडीशन में मैंने आपको बताया था कि ये जो चिन्ह है वो ऋणात्मक हो जाता है, माइनस हो जाता है। तो सेम वही काम करना है।
एस इक्वल टू, मान लीजिए हम अगर यहाँ पे एस वन ले लें क्योंकि दोनों गेंदों का समय अलग है, तो S one equal to U minus G half यहाँ पे हो जाएगा, minus half G T square, और एस टू बराबर U minus half G T square. यहाँ पे आपका टी टू होगा, यहाँ पे आपका टी वन हो गया। क्या होगा, यहाँ पे आपका टी टू होगा, यहाँ पे आपका टी वन होगा। बस आपको इसी फार्मूले पे दोनों समयों का मान रख देना है, यानी जो कि सेकंड में है, दो सेकंड और तीन सेकंड हमने निकाला हुआ था। जब आप एस वन में मान रखेंगे और आप एस टू में मान रखेंगे तो क्या करेंगे, यहाँ पे मैं ऐसी बता देता हूँ। एस वन और एस टू, मान लीजिए ये आपका समीकरण नंबर एक है और ये दो है। आपको करना क्या है, आपको एस वन में से एस टू को घटाना है, आपको एस वन में से एस टू को घटाना है। और यहाँ पे टी टू का मान कितना था, तीन, और टी वन का मान वन, आपको दोनों को रख देना है। चलिए हम यहाँ पे हटा देते हैं, और आपने अगर इस, इस, इसको स्क्रीनशॉट ले लिया है तो हम चलिए आगे इसको सॉल्व करते हैं। देखिए हमने लिखा एस वन माइनस के एस टू, ठीक है, बराबर वन बाई टू हमने दोनों में से कॉमन ले लिया, और जी का जो मान है हमने आपको बताया था कि मान जब न दिया हो तो नाइन पॉइंट एट रखते हैं इंटू में, क्योंकि फार्मूले में T one square minus T two square था तो यहाँ पे हम लिखेंगे, क्योंकि हमारा टी वन का वैल्यू जो तीन था तो तीन स्क्वायर माइनस के टी टू का दो वैल्यू था, तो दोनों को हम यहाँ पे रख देते हैं। अब हमारा एस वन माइनस के एस टू, सॉरी यहाँ पे गलती हो गया, देखिए एस वन माइनस के एस टू बराबर one by two into nine point eight into तीन का वर्ग करेंगे तो नौ होगा और दो का जब वर्ग करेंगे चार होगा, यानी जब नौ में से चार को हटाएंगे तो यहाँ पे आपका पाँच आ जाएगा। बस आ गया आंसर। बस आप इस वैल्यू को सॉल्व कर लीजिए, ये जो है इतना वैल्यू, इसको आप सॉल्व कर लीजिए। जब इसे आप सॉल्व करेंगे तो आपका S one minus N two S two, यानी दोनों को हमने एक सेकेंड के अंतराल छोड़ा था, एक गेंद को तुरंत छोड़ दिया था और एक को एक सेकेंड के बाद छोड़ा था, तो दोनों के बीच जो गति होगी वो कितना होगा, दोनों के बीच वो होगा ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव। जो मैंने अभी सॉल्व किया था ना क्वेश्चन, उसी को आप सॉल्व कर लीजिएगा, आगे आपका इतना आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक से मैच करता है और वही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा। अगर प्रश्न समझ में न आया हो तो वीडियो को एक बार रिवर्स करके ज़रूर देख लीजिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट सब, सब कुछ क्लियर हो जाएगा।
दोस्तों अगला प्रश्न है तिरालीस दशमलव दो किलोमीटर घंटा की गति से चलती हुई मोटर कार पर इस प्रकार ब्रेक लगाए जाते हैं कि इसकी गति का मंदन 60 सेंटीमीटर से सेंटीमीटर सेकेंड स्क्वायर की दर से हो जाता है। विश्राम अवस्था में जाने से पूर्व कार द्वारा तय की गई दूरी क्या होगी? देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इस टाइप का क्वेश्चन मैंने आपको बताना था थ्योरी वाले क्लास में कि इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जब भी हम किसी गति को रोकने का प्रयास कर रहे हैं तो वहाँ पे मंदन हो जाता है, ये भी मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे आपको एक फार्मूला मैंने बताया था, V square equal to U square plus के टू ए एस या फिर टू जी एस, ठीक है। इसी पे आपको मान रख देना है। तो यहाँ पे भी जो है वो हमारा जीरो होगा। क्यों जीरो होगा? क्योंकि वस्तु जो है वो विश्राम अवस्था से पूर्व पूछा हुआ है, तो विश्राम अवस्था में क्या होता है, प्रारंभिक गति जो होती है वो जीरो होती है। वहीं you equal to आपका फोर्टी थ्री पॉइंट टू दिया हुआ है, ठीक है। और अब इसी पे आपको मान रख देना है, तो चलिए मान रखते हैं। वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S में मान रखने पर, तो चलिए मान हम रख रहे हैं। वी का वैल्यू जीरो है तो यहाँ पे जीरो रख दीजिए, बराबर यू का मान कितना था तो फोर तिरालीस पॉइंट टू और यहाँ पे इसका स्क्वायर किया हुआ है तो इसको हम स्क्वायर कर देते हैं, प्लस में हम लिखेंगे यहाँ पे। दोस्तों इससे पहले हम इसमें त्वरण को याद करेंगे क्योंकि हमें इसमें दूरी को ज्ञात करना है, पर इसमें त्वरण भी नहीं दिया हुआ है, त्वरण को भी हमको इसमें ज्ञात करना होगा। तो ए बराबर होता है दूरी परिवर्तन बटा समय परिवर्तन। तो यहाँ पे दिया हुआ है forty three point two kilometre प्रति घंटा दिया हुआ है, तो इसमें हम एक हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे मीटर पर सेकंड में चेंज कर लिए, और बाई में हमारा क्योंकि साठ सेंटीमीटर पर सेमी पर सेकेंड स्क्वायर दिया हुआ है तो यहाँ पे हम स्क्वायर के लिए सिक्सटी इंटू सिक्सटी कर देंगे, ठीक है। जब इसे आप सॉल्व करेंगे इस वैल्यू को तो आपका आएगा बारह मीटर पर सेकेंड, यानी ए का वैल्यू आ गया बारह मीटर पर सेकेंड। इसे आप सॉल्व कर लीजिएगा। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया था थ्योरी वाली क्लास में कि क्योंकि मंदन है इसलिए हम बारह का जो है इसको माइनस सिक्सटी लेंगे मंदन की वजह से। तो S equal to U square by two A से यू का मान हमारा है बारह square by two into A का मान हमने निकाला हुआ है कितना, सॉरी यहाँ पे हमने कुछ गलती कर दिया। देखिए ये हमारा यू का वैल्यू आया हुआ है, त्वरण नहीं बल्कि यू का वैल्यू आया हुआ है, ठीक है, ध्यान समझिएगा, यहाँ पे हमने मिस्टेक कर दिया है। यू का वैल्यू आया हुआ है आपका बारह और यहाँ पे टू इंटू ए का जो वैल्यू है वो यहाँ पे हम रखेंगे जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है, जीरो पॉइंट सिक्स क्योंकि मंदन है जो वो सेंटीमीटर पर से, सेकेंड स्क्वायर है, तो इसका जो गति है ना वो ऋणात्मक हो जाता है, तो इसको जीरो पॉइंट सिक्स यहाँ पे रख देंगे और इसे भी आगे सॉल्व करेंगे तो बारह का वर्ग आएगा एक सौ चौवालीस और जीरो पॉइंट सिक्स और दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो वन पॉइंट टू। जब इसे आप डिवाइड करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 120 मीटर, 120 मीटर। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों हमने इस क्वेश्चन में थोड़ा बताने में थोड़ी समस्या हो गई, तो इस वीडियो को एक बार फिर से रिवर्स करके देख लीजिएगा, उम्मीद है आपको क्लियर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किसी प्रक्षेप के अधिकतम उड्डयन काल के लिए प्रक्षेप कोण का मान होगा। किसी प्रक्षेप के अधिकतम उड्डयन काल के लिए, यानी कि अगर वस्तु कुछ फेंक रहे हैं तो मैक्सिमम टाइम ऊपर रहे, नीचे आने में उसको ज़्यादा समय ज़्यादा समय लगे, मतलब ऊपर बहुत बहुत लंबे समय तक रहे, तो उसके लिए उड्डयन का प्रक्षेप कोण क्या मान क्या होगा? तो वो कोण जो होगा वो होगा 90 डिग्री, ठीक है, 90 डिग्री, क्योंकि आप जानते हैं T equal to two U sine theta के बाई जी, ये फार्मूला मैंने आपको बताया था। साइन थीटा उच्चतम तभी होगा जब साइन थीटा का मान हमारा कितना रहे, बताइए साइन थीटा का ऐसा कौन सा मान रखें कि उड्डयन काल अधिकतम हो, क्योंकि अगर वस्तु को आप ऐसे फेंकते हैं तो, तो नीचे ही आ गया। वस्तु को अगर मान लीजिए तीस डिग्री पे फेंक रहे हैं, तीस डिग्री के एंगल पे, तो वस्तु नीचे आ जाएगा तो समय नहीं लगेगा। अगर वस्तु को पैंतालीस डिग्री फेंक रहे हैं तो ऐसे आएगा, नीचे आ जाएगा। पर अगर वस्तु को आप ऐसे फेंकते हैं लंबवत नाइन्टी डिग्री पे, तो उसे आने में समय लगेगा, क्योंकि वो जब तक अपने उच्चतम बिंदु पर नहीं पहुंचेगा वो वापस नहीं आएगा, ठीक है। तो वस्तु को आने में भी समय ज़्यादा लगेगा। इसीलिए अगर हम थीटा का मान, साइन थीटा का मान 90 डिग्री रखें तो वो होगा प्रक्षेप कोण का अधिकतम मान, उच्चतम मान और उच्चतम उड़न काल। इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है आपको प्रश्न समझ में आ रहे होंगे। दोस्तों अगर प्रश्न समझ में आ रहे हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना सुझाव हमें कमेंट में ज़रूर दें कि आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं भी कि नहीं। अगला प्रश्न है, एक प्रक्षेप 10 मीटर पर सेकंड के वेग से 36 से 60 डिग्री के कोण पर फेंका जाता है। एक प्रक्षेप है जो कि 10 मीटर प्रति सेकंड के वेग से, एक वेग है उसको 36 से 60 डिग्री पे, यानी कि ये हो गया ना, ये मान लीजिए आपका 60 डिग्री है, तो इस वस्तु है, एक अपने यहाँ पे वस्तु है, इसको 60 डिग्री पर फेंका जा रहा है। उच्चतम बिंदु पर इसके वेग का ऊर्ध्वाधर घटक क्या होगा? इस मान मान लीजिए एक, एक ये उच्चतम बिंदु है, तो इस पर इसके ऊर्ध्वाधर ऊर्ध्वाधर घटक का वेग का ऊर्ध्वाधर घटक क्या होगा, यही आपको पूछा हुआ है। दोस्तों एक चीज़ याद कर लीजिए कि गति के दौरान वेग के क्षैतिज घटक में कोई परिवर्तन नहीं होता। गति के दौरान वेग के क्षैतिज घटक में कोई परिवर्तन नहीं होता। अतः होता क्या है कि उच्चतम बिंदु पर, यानी मान लीजिए उच्चतम बिंदु यही है ना, यहाँ पे थोड़ा हम कलर चेंज कर लेते हैं। मान लीजिए आपका ये आपका मैक्सिमम बिंदु है, उच्चतम बिंदु, यानी कि इस बिंदु पर जा करके वस्तु फिर नीचे आना शुरू कर देता है, तो ये आपका उच्चतम बिंदु हुआ। तो उस उच्चतम बिंदु पर वेग का ऊर्ध्वाधर घटक जो होगा वो शून्य होगा। कैसे होगा शून्य? देखिए इसको आपने फेंक रहे हैं ऐसे हैं ऊपर ना, मान लीजिए 10 मीटर पर सेकंड की वेग से फेंक रहे हैं, वस्तु यहाँ गया तो यहाँ पर जब ये पहुँच गया सबसे उच्चतम बिंदु पर, तो आप देखेंगे कि अगर किसी वस्तु को फेंकेंगे तो क्या करता है वो एकदम जब ऐसे ही सबसे ऊपर जाता है तो वो रुक जाता है और फिर रुकने के बाद नीचे आना शुरू करता है। तो जिस बिंदु पर वो उच्चतम बिंदु होता है ना, वहाँ पर उसकी गति शून्य हो जाती है, क्योंकि वहाँ पे दस किलोमीटर दस मीटर पर सेकंड की जो स्पीड थी वो ख़त्म होती है, तब जाके वो गति 10 से फिर 9 8 7 घटते हुए नीचे आना शुरू होती है। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे, तो इसलिए वो शून्य होगा। ठीक है, 21 का ऑप्शन नंबर ए होगा करेक्ट आंसर। इस प्रश्न को सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी, केवल समझने की जरूरत थी। अगला प्रश्न है, चार प्रक्षेप समान वेग से क्षैतिज से 25, 45, 40, 45, 55 तथा 70 कोणों पर फेंके जाते हैं। प्रक्षेप की परास अधिकतम होगी जब वह कोण किस जिस पर दागा जाता है। देखिए, हमने आपको थ्योरी क्लास कराते समय एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया था। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और दोस्तों आप थ्योरी वाली वीडियो देखिए, अगर आपने उस वीडियो को देखा है तो मैंने उसमें बहुत ही डिटेल में बताया हुआ है और ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको गांठ मान लीजिए। 4 नंबर का क्वेश्चन है और 100% आपको मैं लिख के दे रहा हूँ, एग्जाम में पूछे जाने का बहुत ज़्यादा चांस है। इसको आप 100% मान के चलिए। ठीक है, 4 प्रक्षेप हैं, एक वस्तु को 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर फेंका जाता है, 25 डिग्री पे, एक को 40 पे फेंका जाता है, एक पचपन पे, पचपन पे और एक 70 पे। तो मैंने बताया था कि 36 से अगर किसी वस्तु को आप 45 डिग्री पे फेंकते हैं तो उसका जो प्रक्षेप का परास होगा वो मैक्सिमम होगा, अधिकतम होगा। इसीलिए अगर इस वस्तु को, इस वस्तु को हम 45 डिग्री फेंकते हैं तो इसका प्रक्षेप मैक्सिमम होगा। पर आप देखेंगे तो इसमें 45 तो ऑप्शन में दिया ही नहीं है, इसीलिए इस कंडीशन में आप इस 40 वाले ऑप्शन को करेक्ट मानेंगे। समझ गए, इस 40 वाले ऑप्शन को करेक्ट मानेंगे। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों ये सभी के सभी प्रश्न मैंने आपको करा रखा है पिछली वीडियो में, तो रिक्वेस्ट है आपके कि ज़रूर देख लें उसे। अगला प्रश्न है, एक मोटर कार है जिसका द्रव्यमान 50 किलोग्राम है, 15 मीटर पर सेकंड के वेग से चली जा रही है। ब्रेक लगाने से 10 सेकंड पश्चात उसका वेग 5 मीटर पर सेकंड हो जाता है। ब्रेक द्वारा लगाया गया बल क्या होगा? फार्मूला तो मैंने बताया था, एफ बराबर एम इंटू ए। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, बहुत ही फेमस इक्वेशन है। अगर आपको ये फार्मूला याद नहीं है तो आप छोड़ छाड़ दीजिए पढ़ाई लिखाई। देखिए एफ बराबर एम इंटू ए, लेकिन अगर त्वरण को जानते हैं आप हैं, ए इक्वल टू क्या होता है, A equal to del V by T होता है। ये भी मैंने आपको बताया था। डेल भी क्या है, वेग में परिवर्तन, और टी क्या है, समय में परिवर्तन। यहाँ पर डेल टी भी कर सकते हैं। तो देखिए जो वस्तु पे ब्रेक लगा रहे हैं तो क्या होगा, उसमें क्या होगा, अगर कोई वस्तु गति में है उस पर ब्रेक लगाएंगे तो क्या होगा, उसमें मंदन होगा। तो F बराबर m जो है द्रव्यमान है तो 50 किलोग्राम दिया हुआ है, तो जब दिया हुआ है तो इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। 50 इंटू ए, ए का जो वैल्यू है वो हमको ज्ञात करना है। A equal to del V by del T होता है। डेल we क्या है, गति परिवर्तन। पहले 15 मीटर पर सेकंड था, अब 5 मीटर पर सेकंड हो गया, यानी अगर पंद्रह और पाँच में से पंद्रह घटा देंगे तो आपका कितना हो जाएगा, माइनस के 10 मीटर पर सेकेंड। और बाई में लिखेंगे डेल टी, तो डेल टी क्या है, 10 सेकेंड पश्चात। बस इसको सॉल्व कर दीजिए। देखिए 50 और इंटू माइनस दस करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस के 500, और बाई में 10 है तो 10 से भाग दीजिए, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, आ जाएगा आपका 50, और वो भी माइनस में, तो माइनस पचास होगा न्यूटन, क्योंकि बल का मात्रक न्यूटन होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इससे बेटर से आपको हम नहीं समझा सकते, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न है, एक मोटर कार है जो कि 10 मीटर पर सेकंड की चाल से चल रही है, कार का द्रव्यमान 25 किलोग्राम है। 25 मीटर की दूरी पर रोकने के लिए कार पर ब्रेक द्वारा लगाया गया बल क्या होगा। एक मोटर कार है जो 10 मीटर पर सेकंड की चाल से चल रही है, ठीक है, जो मोटर कार है वो 10 मीटर पर सेकंड की चल रही है। डायरेक्ट इसको सॉल्व करते हैं, वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S से। कैसे, भी एक मोटर कार 10 मीटर पर सेकंड के चाल से चल रही है, शुरू में तो उसका वेग जीरो रहा होगा, तो यहाँ पे जीरो बराबर यू, यू क्या है, 10 मीटर पर सेकंड से चल रहा है तो 10 का यू स्क्वायर है, तो 10 का स्क्वायर क्या होगा, 100 प्लस टू इंटू ए, ए क्या है, त्वरण है, तो ए का मान क्या है, ए का मान तो आपको ज्ञात करना है। ठीक है, ब्रेक के द्वारा लगाया गया बल, तो ब्रेक के द्वारा कौन सा बल लगता है, मंदन, तो टू इंटू ए और इंटू एस, एस का मान 25 मीटर दिया हुआ है, एस यानी दूरी तो है तो 25 मीटर दिया हुआ है, तो इसको बस सॉल्व कर लीजिए, तो आपका यहाँ पे hundred plus two A into पच्चीस, तो पच्चीस और दो का जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका हो जाएगा पच्चीस दूना के पचास, तो पचास ए प्लस सौ, पचास ए प्लस सौ बराबर जीरो, तो ए बराबर आपका हो जाएगा माइनस के सौ बाई पचास बराबर माइनस दो, माइनस दो मीटर पर सेकेंड का मंदन लगाना होगा। ठीक है, माइनस के दो मीटर पर सेकेंड का मंदन बल, तो मंदन बल F बराबर एम इंटू ए होता है, तो आप जानते हैं F बराबर एम इंटू ए होता है, और ए का वैल्यू हमारा आया है माइनस के दो मीटर पर सेकेंड, जो कि मंदन बल है, हमने निकाल दिया है। तो अब देखिए हमको ज्ञात करना है वस्तु का पूरा द्रव्यमान, तो पच्चीस किलोग्राम, पच्चीस सौ किलोग्राम द्रव्यमान दिया हुआ है, तो रखिए इसमें एम बराबर दिया हुआ है पच्चीस सौ इंटू माइनस के टू हमने निकाला हुआ है, दोनों का जब गुणा करेंगे तो पच्चीस के दूना पचास, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपको बहुत ही हार्ड लग रहा होगा दिखने को, लेकिन इस बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको बस सीधे फार्मूला बताता हूँ, आप सॉल्व कर लीजिएगा। एस बराबर U T plus half A T square, ये फार्मूला मैंने आपको बताया है। इसी पर सभी वैल्यू को रख करके आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा। इसको सॉल्व करने पर आप एफ यानी बल का मान फिर निकालिएगा। बल का मान कैसे निकालेंगे, F equal to M into A, ये फार्मूला मैंने आपको बताया है। पर जब इसे आप सॉल्व करेंगे, क्योंकि 2000 न्यूटन के बल से खींचा जाता है, तो 2000 न्यूटन का जब बल इस पर लगाया जाता है, तो जब इससे आप S equal to U T plus half A T square फार्मूले पे रखते हैं, तो इसमें आपको ए का मान जो है वो ज्ञात हो जाएगा। जब ए का मान निकाल लेंगे तो ए का मान जब आएगा तो एफ बराबर एम इंटू ए वाला फार्मूला लगा दीजिएगा, और इसमें आप एफ इक्वल टू एम का मान दिया हुआ है कितना, 2000, और इंटू में यहाँ पे ए का मान आप जो निकाले होंगे वैल्यू उसको यहाँ पे रख दीजिएगा, आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। यहाँ पे मैं इसका आंसर बता देता हूँ, इसका जो आंसर आएगा वो आएगा 800 न्यूटन। तो इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको इसको सॉल्व करने आया या फिर नहीं आया, नहीं तो हम नेक्स्ट वीडियो में इसको बता देंगे। अगला प्रश्न, 40 किलोग्राम का एक विस्फोटक 12 मीटर पर सेकंड के वेग से जा रहा है। टक्कर के पश्चात वह अट्ठाईस किलोग्राम व बारह किलोग्राम के दो टुकड़ों में विभाजित हो जाता है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखने में बहुत हार्ड लग रहा है ना, लेकिन देखिए चुटकियों में सॉल्व कर पाएंगे आप। मैंने आपको बताया था ना कि संवेग संरक्षण का जो नियम होता है वो होता है एम इंटू के भी, एम इंटू भी, मैंने आपको बताया था ये वाला फार्मूला। तो इसी में इसको बस रख दीजिए एम इंटू भी, क्योंकि वस्तु दो भागों में बट रहा है, अट्ठाईस और बारह किलोग्राम, तो इसको हम लिख सकते हैं M one V one plus M two V two. तो एम वन का मान कितना है, एम वन का मान कितना है बताइए जल्दी से। एम वन का जो वैल्यू है वो है चालीस, तो चालीस इंटू कर दीजिए बारह वी वन, पहला वस्तु V one plus M two का वैल्यू कितना है, तो एम टू का जो वैल्यू है उसको इसमें रखना होगा। तो जब आप चालीस और बारह का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, चालीस और बारह का जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, चलिए इसे पहले लिख लेते हैं फिर सॉल्व करेंगे। देखिए चालीस इंटू चालीस इंटू बारह हमने कर दिया और equal to M one V one का मान रखेंगे, ये तो आपका एम इंटू भी का मान हो गया, ये जो है एम इंटू भी का मान हो गया। तो एम वन और वी वन का मान हमें रखना है, तो एम वन वी वन का मान रखिए। तो देखिए एम वन का जो मान है वो है twenty eight into V one, शुरू में तो उसका वेग जीरो रहा होगा, plus M two V two, तो एम टू का मान क्या है, तो एम टू का मान आपका है बारह इंटू वी टू का जो वैल्यू है वो है ज्ञात करना, तो वी टू यहाँ पे आप रख दीजिए। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, यहाँ पे हमने वी टू रख दिया है। जब इसे सॉल्व करेंगे तो चालीस और बारह का जब मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह चौकर अड़तालीस, चार सौ अस्सी आ जाएगा। कितना आ जाएगा, चार सौ अस्सी बराबर अट्ठाईस और जीरो का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तो पूरा वैल्यू जीरो हो जाएगा, और बारह इंटू वी टू, तो यहाँ पे हम रिपीट कर लेते हैं, बारह वी टू बराबर चार सौ अस्सी, यही आया था ना। वी टू इक्वल टू कितना आ जाएगा, तो आपका आ जाएगा बारह चौ अड़तालीस चालीस, वी टू इक्वल टू आपका आ जाएगा कितना, चालीस मीटर पर सेकेंड। कितना आ जाएगा, चालीस मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो है वो, हाँ तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हमारा आया था वो था चालीस मीटर पर सेकेंड। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट आंसर आ जाएगा। कुछ भी नहीं करना है, बस आपको संवेग संरक्षण के नियम से एम इंटू भी पे रख देना है, क्योंकि यहाँ पे दो भागों में बढ़ जा रहा है वस्तु, इसलिए M one V one M into V बराबर M one V one plus M two V two. Same ऊपर वाले फार्मूले पे ही इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करना है। देखिए कैसे, M into V equal to M one V one plus M two V two, मैंने आपको यही बताया था। तो यहाँ पे एम इंटू भी का वैल्यू दिया नहीं है, तो हमको डायरेक्ट इसको इस वाले फार्मूले पे रखना होगा, M one V one plus M two V two वाले पे। तो चलिए रखते हैं। एम वन का वैल्यू कितना है, एक सौ पचास इंटू वी टू का वैल्यू तो हमको ज्ञात ही करना है वी वन का, प्लस एम टू का वैल्यू कितना है तो वन पॉइंट फाइव, वी टू का वैल्यू साठ दिया हुआ है, साठ और पंद्रह का मल्टीप्लाई करिए तो कितना आएगा। चलिए इसको हम डायरेक्ट काट लेते हैं, यहाँ से वन जीरो से आपका ये वन जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, पंद्रह से ये कट जाएगा, आपका आएगा कितना, तो पंद्रह से जब डिवाइड करेंगे तो आपका वन यहाँ पे पॉइंट में शेष बचेगा। तो जब इसे वी वन इक्वल टू हमको याद करना है तो वी वन और वी वन इक्वल टू जब करेंगे तो आपका वी वन इक्वल टू यहाँ पे जीरो पॉइंट के सिक्स हो जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पे वन पॉइंट फाइव था ना, इसलिए वहाँ पे पॉइंट्स बचा रहेगा। तो वो पॉइंट जीरो पॉइंट वन का मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स के साथ तो जीरो पॉइंट वन आ जाएगा। तो वी वन की वैल्यू हमें ज्ञात हो गई, जो कि हमें ज्ञात करना था। ठीक है, तो वन पॉइंट सिक्स यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो दोस्तों आज हमने इस कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व किया है, गति यानी motion इस चैप्टर से आने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो ये अगर आप इतने क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं तो आप hundred percent D pharma entrance exam crack कर लेंगे। तो वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। आपको आज की क्लास कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।